हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Jobs Humsafar पे। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो काफ़ी शानदार रहने वाला है। आज देखेंगे जेपीएससी जो पीटी परीक्षा होने वाली है सातवीं से लेकर के दसवीं जेपीएससी की, उसके प्रैक्टिस सेट टू को। फ्रेंड्स, यह प्रैक्टिस सेट का फुल एनालिसिस होगा। साथ ही साथ मैं बता दूं कि आज के प्रैक्टिस सेट का कट ऑफ एक सौ छियालीस मार्क्स होंगे, यानी कि सौ क्वेश्चंस में से आपको तिहत्तर क्वेश्चंस सही करने हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को अपने ध्येय वाक्य से, चलो ग्रामीण प्रशासन में। साथ ही साथ आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए। फ्रेंड्स, पिछले वीडियो में कई सारे स्टूडेंट कमेंट करके कह रहे थे, सर इस बुक का पीडीएफ चाहिए जिसमें तीस मॉडल प्रैक्टिस सेट है। यही मॉडल प्रैक्टिस सेट मैं यहाँ पे कवर करा रहा हूँ। तो जो स्टूडेंट चाहते हैं कि इससे पहले बना लिया जाए, इसके बाद डिस्कशन को देखा जाए, तो आप इस प्रैक्टिस सेट को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। साथ ही साथ आप telegram channel भी ज्वाइन करें, वहाँ पे भी आपको लिंक मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। ऐसे मैं आपको बता दूं कि इसमें कुल तीस प्रैक्टिस सेट और एक प्रीवियस ईयर के पेपर हैं। तो आज का डिस्कशन होगा वो होगा प्रैक्टिस सेट नंबर टू। तो फ्रेंड्स, आपके समक्ष आज का पहला प्रश्न है। पहले हम लोग भारत के इतिहास का पंद्रह प्रश्न देखेंगे, उसके बाद भारत का भूगोल, इसके बाद फिर देखेंगे पॉलिटी एंड गवर्नेंस के क्वेश्चंस और फिर आगे सारे सेक्शंस के प्रश्न भी देखेंगे। तो पहला प्रश्न है, चावल का प्राचीनतम उल्लेख किस स्थान से संबंधित है? काफ़ी आसान प्रश्न है, आप भी मेरे साथ इसका रिप्लाई कीजिए। जैसे फर्स्ट का आंसर क्या होगा, ए होगा, फर्स्ट का आंसर बी होगा। आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, जिससे मुझे पता चले आपकी तैयारी कैसी जा रही है। ठीक है, तो चावल का प्राचीनतम उल्लेख है जो कोल्डिहवा से मिलता है, कोल्डिहवा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कोल्डिहवा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? आपको इसमें बताना है कि कौन सा युग्म है जो सुमेलित नहीं है। धौलावीरा, आर एस बिष्ट सही है, लोथल, बी के थापर। देखिए फ्रेंड्स, यह जो लोथल है बी के थापर के द्वारा इसका खोज नहीं किया गया है, यह खोज रंगनाथ राव के द्वारा किया गया है, रंगनाथ राव। ठीक है, अब देखिए हड़प्पा दयाराम साहनी सही है, सुरकोटड़ा जे पी जोशी, ये भी सही है, ये तो पिछले वाले सेट में ही इसका डिस्कशन हुआ था। जगपति जोशी इनका नाम है, जो सुरकोटड़ा स्थल का खोज किया था। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी लोथल, बी के थापर नहीं बल्कि रंगनाथ राव। नेक्स्ट प्रश्न है फ्रेंड्स, वैदिक युग की सर्वाधिक प्राचीन संस्था कौन सी थी? तो जो वैदिक युग है उसकी सबसे प्राचीन संस्था थी वह विदथ थी, विदथ। ठीक है, इसका राइट आंसर डी हो जाएगा विदथ। नेक्स्ट है, महावीर ने निम्नलिखित में से कौन सा व्रत जोड़ा था? तो महावीर ने जो व्रत जोड़ा था वह जोड़ा था ब्रह्मचर्य का। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, ब्रह्मचर्य का। ठीक है, और इस व्रत में भिक्षुओं को पूर्ण ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करने की सलाह दी गई थी। नेक्स्ट है, पेरिपल्स में उल्लिखित कौन सा बंदरगाह अपने मोती उत्पादन के लिए विख्यात था? तो पेरिपल्स में उल्लेखित जो बंदरगाह है जो अपने मोती उत्पादन के लिए विख्यात था वह है कोरकई। इसका राइट आंसर हो जाएगा कोरकई। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस मध्यकालीन शासक ने सार्वजनिक वितरण प्रणाली आरंभ की? जो सार्वजनिक वितरण प्रणाली है उसकी स्थापना यानी P D S, public distribution system, जिसका आज भी सिग्निफिकेंस है, तो इसकी शुरुआत अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा की गई थी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, अलाउद्दीन खिलजी। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन, मुझे मालूम मुझे नहीं मालूम क्या कानूनी है क्या गैर कानूनी, मैं राज्य की आवश्यकता के अनुसार कानून बनाता हूँ। यह जो वाक्य है यह कहा गया है वह अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा। तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, अलाउद्दीन खिलजी के अनुसार यह बोला गया है कि मुझे नहीं मालूम क्या कानूनी है क्या गैर कानूनी, मैं राज्य की आवश्यकता के अनुसार कानून बनाता हूँ। ठीक है, नेक्स्ट है, अकबर ने मनसब प्रणाली की स्थापना की थी। तो अकबर ने मनसब प्रणाली की स्थापना पंद्रह सौ पचहत्तर ईस्वी से की थी। तो इसका राइट आंसर सी होगा, मनसबदारी पंद्रह सौ पचहत्तर। नेक्स्ट है, बाबर की आत्मकथा तुजुक बाबरी किस भाषा में लिखी गई है? देखिए सबसे पहले तो यहाँ पे एक क्वेश्चन हो जाता है कि बाबर की आत्मकथा का नाम क्या है, तो तुजुके ए बाबरी। ठीक है, यह तुर्की भाषा में लिखा हुआ है। तो नाइन का आंसर हो जाएगा वह ए हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, उन्नीस सौ चौबीस का बंगाल का तारकेश्वर आंदोलन निम्न में से किसके विरुद्ध था? तो उन्नीस सौ चौबीस में जो बंगाल में तारकेश्वर आंदोलन हुआ था वह मंदिरों में भ्रष्टाचार जो व्याप्त थे उसके खिलाफ थे, उसके विरुद्ध थे। तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट है, शारदा अधिनियम किससे संबंधित है? तो शारदा अधिनियम भारतीय विवाह व्यवस्था से, भारतीय विवाह व्यवस्था से संबंधित है। ठीक है। नेक्स्ट है, जलियांवाला बाग हत्याकांड के लिए जांच के लिए बनाई गई समिति का क्या नाम था? तो जलियांवाला बाग हत्याकांड है उसकी जांच के लिए जो समिति बनाई गई थी उसका नाम था हंटर कमीशन। इसका राइट आंसर होगा हंटर कमीशन। हम बात करें जलियांवाला बाग हत्याकांड की तो जलियांवाला बाग हत्याकांड अमृत अमृतसर में यह घटना घटी थी और उस वक्त हंसराज नामक भारतीय ने जनरल डायर का सहयोग किया था। ये भी पूछा जाता है कि जलियांवाला बाग हत्याकांड के वक्त कौन भारतीय है जो जनरल डायर को सहयोग किया था, तो उसका नाम था हंसराज। चलिए, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हंटर कमीशन। नेक्स्ट, भारत का अंतिम वायसराय था। देखिए फ्रेंड्स, भारत का जो अंतिम वायसराय जो था वह था, बात करें ब्रिटिश वायसराय की तो ब्रिटिश वायसराय था वह लॉर्ड माउंटबेटन था। इसका राइट आंसर हो जाएगा वह बी हो जाएगा लॉर्ड माउंटबेटन। जबकि अंतिम वायसराय इंक्लूडिंग भारतीय तो सी राजगोपालाचारी हो जाएगा। ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे पूछा गया भारत का अंतिम वायसराय, तो इसमें भारतीय भी हो सकते हैं, तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा सी राजगोपालाचारी। ठीक है, नेक्स्ट अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की असफलता का क्या कारण था? विद्रोह का सीमित क्षेत्र में होना सही है, जनता के विद्रोह में भाग न लेना ये भी कहीं ना कहीं किसी हद तक सही है, संगठन एवं नेतृत्व का अभाव ये भी सही है, सैनिक दमन। ठीक है फ्रेंड्स, ये ऑप्शंस तो आपको दिख रहा होगा चारों सही है, लेकिन इसमें जो एक्यूरेट सबसे बढ़िया है वह हो जाएगा ए। यदि चार ऑप्शन में इस तरह के प्रश्न पूछे जाएं तो इसका जो एक्यूरेट मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर होता है उसे दिया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पंद्रह, उन्नीस सौ सोलह में अखिल भारतीय होम रूल लीग की स्थापना किसने की? यहाँ पे देखिएगा अखिल भारतीय होम रूल लीग, तो उन्नीस सौ सोलह में इसकी स्थापना श्रीमती एनी बेसेंट के द्वारा की जाती है। यह एक आयरिश महिला थी। ठीक है, तो अब आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि हिस्ट्री के पंद्रह प्रश्न में से आपके कितने सही हुए। चलिए नेक्स्ट सेक्शन देखते हैं, भारत का भूगोल। भारत का भूगोल की बात करें तो इससे दस प्रश्न आपको Jpsc exam में पूछे जाएंगे। तो पहला प्रश्न है, महासागरीय जल की लवणता सबसे अधिक किस झील में पाई जाती है? तो महासागरीय जल की लवणता सबसे अधिक है जो तुर्की के बॉन झील में पाई जाती है, तुर्की के बॉन झील। तो इसका राइट आंसर सी होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्रह, निम्नलिखित कारकों पर विचार कीजिए। पृथ्वी का अपवर्तन, वायु दाब और हवा, महासागरीय जल का घनत्व, पृथ्वी का परिक्रमण। उपरोक्त में से कौन से कारक महासागरीय धाराओं को प्रभावित करते हैं? यानी कि कौन है जो महासागरीय धाराएं हैं उसे प्रभावित करता है। आपको ये चारों ऑप्शंस में से बताने हैं, ठीक है, और इसके सब ऑप्शंस भी दिए गए हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, कहीं ना कहीं पृथ्वी का अपवर्तन रिस्पॉन्सिबल है, साथ ही साथ वायु दाब और हवा भी रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है, और महासागरीय जल का घनत्व भी रिस्पॉन्सिबल है महासागरीय धाराओं को प्रभावित करने के लिए। तो फिर इसका राइट आंसर हो जाएगा, वह हो जाएगा एक दो तीन, ठीक है, तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अठारह, हमारे ब्रह्मांड की सबसे नई आकाशगंगा का क्या नाम है? तो हमारे ब्रह्मांड की सबसे नई आकाशगंगा का नाम है ड्वार्फ, ध्यान रखिएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा वह डी हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उन्नीस, हमारे सौरमंडल में पाए जाने वाले आठ ग्रहों में से पार्थिव यानी आंतरिक ग्रह किसका जाता है? देखिए हमारे सौरमंडल में कुल कुल आठ ग्रह हैं, उसमें चार को आंतरिक ग्रह और चार को बाह्य ग्रह कहा जाता है, ठीक है। तो आंतरिक ग्रह में बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल होते हैं, जबकि हम बात करें बाह्य शुक्र ग्रह बाह्य ग्रह की, तो बाह्य ग्रह में बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण, बृहस्पति, शनि और अरुण और वरुण, ये वाला ऑप्शन हो जाएगा यदि बाह्य पूछे तब। लेकिन यहाँ क्वेश्चन में आंतरिक कर रहा है तो इसका आंसर ए हो जाएगा, जबकि बाह्य पूछता बाह्य ग्रह तो फिर आपका बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण हो जाता। नेक्स्ट है इंडियन स्टैंडर्ड टाइम, भारतीय मानक समय और ग्रीनविच मीन टाइम में कितने समय का डिफरेंस है? देखिए Greenwich mean time zero degree पे है और भारतीय स्टैंडर्ड टाइम साढ़े बिरासी डिग्री ईस्ट पे है। तो आप देख सकते हैं कि एक डिग्री में चार मिनट होते हैं, तो यहाँ पे साढ़े बिरासी डिग्री हो गया, तो कुल साढ़े पाँच घंटे हो जाएंगे, ठीक है। इसका राइट आंसर हो जाएगा साढ़े पाँच घंटा। नेक्स्ट है, इनमें से किस राज्य में सबसे अधिक अनुसूचित जनजातियों की संख्या पाई जाती है? देखिए अनुसूचित जनजातियों की संख्या पूछ रहा है, तो अनुसूचित जनजातियों की सबसे ज़्यादा जनसंख्या पाई जाती है वो मध्य प्रदेश में पाई जाती है, ठीक है। अब हम बात करें भारत में कुल अनुसूचित जनजाति यानी एस टी कितने हैं, तो दो हज़ार ग्यारह के डाटा के अनुसार भारत में कुल एस टी की जनसंख्या है जो भारतीय जनसंख्या के आठ पॉइंट छह परसेंट है, यानी अप्रॉक्स दस पॉइंट फोर थ्री करोड़, ठीक है, यानी साढ़े दस करोड़ एस टी आबादी है दो हज़ार ग्यारह के अनुसार भारत में, जो कि पूरी आबादी का आठ दशमलव छः परसेंट है। नेक्स्ट है, इनमें से किस शहर को दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है? देखिए फ्रेंड्स, दक्षिण भारत का मैनचेस्टर की बात की जाए तो वह कोयम्बटूर हो जाएगा, जबकि हम बात करें उत्तर भारत का मैनचेस्टर तो उत्तर भारत का मैनचेस्टर कानपुर को कहा जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा कोयम्बटूर, बाईस का ए। नेक्स्ट है, भारत के किस राज्य में विश्व का सबसे बड़ा थोरियम का भंडार पाया जाता है? तो भारत के राज्य है जहाँ विश्व का सबसे बड़ा थोरियम का भंडार पाया जाता है वह केरला है। इसका right answer C sorry A हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौबीस, सूची एक को सूची दो से मिलाना है। सूची एक में खनिज का सूची दिया हुआ है और सूची दो में स्थान का सूची दिया हुआ है। हम बात करें कोयला की तो कोयला गिरिडीह से मिलता है। तांबा की बात करें तो अलवर या फिर इसे तांबा खेतड़ी जो कि राजस्थान में वहाँ से भी तांबा मिलते हैं, तो ध्यान रखिएगा, कई बार एग्जाम में पूछा हुआ है कि खेतड़ी किसके लिए प्रसिद्ध है, तो तांबा के लिए प्रसिद्ध है। हम बात करें मैग्नीज की तो मैग्नीज धारवाड़ में मिलेगी और भूरा कोयला यानी लिग्नाइट यह जय मकोंडम में मिलेगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए का वन बी का तीन, ए का वन बी का तीन, ए का वन बी का तीन, यानी आंसर सी सही हो जाएगा। बाकी ऑप्शन आप देख लीजिए, सी का चार और डी का दो। नेक्स्ट है, भारत का एक राज्य जिसे कर्क रेखा होकर गुजरती है। देखिए भारत के कुल आठ राज्यों से कर्क रेखा गुजरती है और वह आठ राज्य निम्न है। सबसे पहले गुजरात, इसके बाद राजस्थान, इसके बाद एम पी, ठीक है, एम पी के बाद फिर हो जाता है इधर नॉर्थ ईस्ट की बात करें तो त्रिपुरा, मिजोरम, ठीक है फ्रेंड्स, और इधर वेस्ट बंगाल भी और साथ ही साथ एक और झारखंड, ठीक है, और एक और बचा हुआ है छत्तीसगढ़, यानी गुजरात, राजस्थान, एम पी, छत्तीसगढ़, फिर आपका झारखंड, वेस्ट बंगाल, मिजोरम और त्रिपुरा, ठीक है, यही आठ राज्य हैं। अब यहाँ पे देखिए उन सारे ऑप्शन में कौन सा ऑप्शन आपका मिला, तो मिला झारखंड, ठीक है, यहीं से कर्क रेखा गुजरती है। नेक्स्ट है, देखिए अभी मैंने आपको दस क्वेश्चंस ज्योग्राफी के करा दिए, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि ज्योग्राफी में आपने कितना ऑब्टेंड किया आउट ऑफ टेन। साथ ही साथ जो टॉपिक में आपको दिक्कत हो रहा है वो टॉपिक आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, उस पर एक स्पेशल वीडियो भी बना दिया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान, लोक प्रशासन एवं सुशासन से संबंधित दस प्रश्न। राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय के संविधान राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय से संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत परामर्श ले सकता है? तो राष्ट्रपति आर्टिकल एक सौ तैंतालीस के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श ले सकता है, लेकिन वह परामर्श है जो इन्फोर्सेबल नहीं होगा। ठीक है। नेक्स्ट, भारत का पहला लोक आयुक्त किस राज्य ने नियुक्त किया? तो भारत का सर्वप्रथम जो लोक आयुक्त है वह महाराष्ट्र सरकार के द्वारा नियुक्त किया गया था। देखिए जो लोक आयुक्त है, ठीक है, विश्व के अधिकांश देशों में इस संस्था को ओम्बुड्समैन के नाम से जाना जाता है, ओम्बुड्समैन के नाम से जाना जाता है। ठीक है, और इसे भारत में लोकपाल या फिर लोकायुक्त कहा जाता है। भारत में लोकपाल या लोकायुक्त का नाम उन्नीस सौ तिरसठ में दिया गया था और उस समय के मशहूर कानूनविद थे एल एम सिंघवी, उनके द्वारा दिया गया था लोकायुक्त या फिर लोकपाल। ठीक है। भारत के संविधान की प्रस्तावना में पहला संशोधन कब हुआ? देखिए यहाँ पे ध्यान रखिएगा, यहाँ पे संविधान में नहीं बोल रहा, भारत के संविधान की प्रस्तावना में यानी प्रेम्बल में। तो प्रेम्बल में सबसे पहला जो संशोधन हुआ था इंदिरा गांधी गवर्नमेंट के द्वारा उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था, बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा, जिसे मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहा जाता है। ठीक है। बलवंत राय मेहता समिति की स्तुति पर पंचायती राज व्यवस्था सर्वप्रथम किन राज्यों में प्रारंभ की गई? तो बलवंत राय मेहता की स्तुति पर पंचायती राज सबसे पहले राजस्थान में शुरू किया जाता है। ठीक है, राजस्थान के नागौर जिले के बगददी गांव से, और फिर उसके बाद राजस्थान के बाद आंध्र प्रदेश में इसकी शुरुआत की जाती है, जिससे चौदह अप्रैल को शुरू किया गया था और इसी दिन को शुरू होने के कारण पंचायती राज दिवस चौदह अप्रैल को ही मनाया जाता है। ठीक है, चलिए हम लोग देख लेते हैं नेक्स्ट प्रश्न, क्वेश्चन नंबर है वह है तीस। भारतीय संविधान के अंतर्गत कल्याणकारी राज्य की अवधारणा निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो आर्टिकल उनतालीस। हम बात करें डी पी एस पी की, राज्य के नीति निर्देशक तत्व की, तो यह भाग चार में है। बात करें आर्टिकल की, तो आर्टिकल छत्तीस से लेकर के इक्यावन तक में राज्य के नीति निर्देशक तत्व का संकलन है और इसके अंतर्गत कल्याणकारी राज्य की अवधारणा है जो आर्टिकल उनतालीस में वर्णित है। नेक्स्ट है, आपातकाल की घोषणा का अनुमोदन संसद द्वारा कितनी अवधि के अंदर होना अनिवार्य है? तो आपातकालीन की घोषणा संसद के द्वारा है जो एक माह के अंदर अनुमोदन है जो इसका अनिवार्य होगा। ठीक है, किस प्रधानमंत्री के शासनकाल में राष्ट्रपति की राष्ट्रपति शासन की सर्वाधिक बार घोषणा की गई? तो इंदिरा गांधी के प्रथम शासनकाल में राष्ट्रपति शासन सर्वाधिक बार घोषणा इसकी की गई थी। ठीक है, नेक्स्ट है पी ओ सी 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 का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? तो पी ओ सी सी का जो सिद्धांत है वह हेनरी फेयोल के द्वारा प्रतिपादित किया गया, हेनरी फेयोल। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से किसे विकास प्रशासन का पिता माना जाता है? तो विकास प्रशासन का पिता जॉर्ज गोट को माना जाता है। इसका राइट आंसर होगा जॉर्ज गोट। नेक्स्ट है लोक प्रशासन के संबंध में उन्नीस सौ अड़तालीस से उन्नीस सौ सत्तर का वर्ष माना जाता है। तो लोक प्रशासन के संबंध में उन्नीस सौ अड़तालीस से लेकर के उन्नीस सौ सत्तर को जो वर्ष माना जाता है वह माना जाता है स्वरूप की संकट अवस्था। ठीक है, इसका राइट आंसर होगा डी, स्वरूप की संकट अवस्था। चलिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर छत्तीस से, यह आर्थिक एवं धारणीय विकास से क्वेश्चंस रिलेटेड हैं। तो पहला प्रश्न है भारत में सेवा क्षेत्र में सम्मिलित हैं। बताइए आप भारत में जो टर्शियरी सेक्टर में, सर्विस सेक्टर में कौन कौन इंक्लूड है? खनन उत्खनन नहीं, परिवहन संचार है, होटल है, वानिकी और मत्स्यिकी ये भी नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा हो जाएगा दो और तीन, यानी कि बी। ठीक है, हम बात करें अब यहाँ पे वानिकी और मत्स्यिकी की, तो यह जो कहीं ना कहीं प्राइमरी सेक्टर में आता है और खनन एवं उत्खनन भी जो है वह प्राइमरी सेक्टर में ही आते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सैंतीस, भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन कौन करता है? तो भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन है जो केंद्रीय सांख्यिकी संगठन यानी सी एस ओ के द्वारा किया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बस सी एस ओ, सैंतीस का वह बी हो जाएगा। हम बात करें भारत में राष्ट्रीय आय का सर्वप्रथम आकलन किसके द्वारा किया गया? तो दादा भाई नौरोजी के द्वारा किया गया था, ये भी ध्यान रखिएगा। भारत में सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का आकलन दादा भाई नौरोजी के द्वारा किया गया था। ठीक है, जो वर्ष अठारह सौ सड़सठ अड़सठ में किए थे। ठीक है, अब वर्तमान में राष्ट्रीय आय का आकलन C S O central statistical organisation करता है, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन करता है। मिश्रित अर्थव्यवस्था क्या है? देखिए जो मिक्स्ड इकोनॉमी है कहीं ना कहीं ये इंडियन इकोनॉमी का एक फीचर्स है। तो मिक्स्ड इकोनॉमी में होता क्या है, मिश्रित अर्थव्यवस्था में होता क्या है, तो सार्वजनिक क्षेत्र और निजी क्षेत्र का सह अस्तित्व होता है, दोनों होते हैं। इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उनतालीस, जैसे जैसे अर्थव्यवस्था का विकास होता है वैसे वैसे जी डी पी में तृतीय क्षेत्र का अंश। देखिए जैसे जैसे आपका अर्थव्यवस्था का विकास होता है तो जी डी पी में तृतीय क्षेत्र जो है पहले घटता है और फिर बढ़ने लगता है। तो इसका राइट आंसर डी होगा, पहले घटता है। क्वेश्चन क्या है, जैसे जैसे अर्थव्यवस्था का विकास होता है वैसे वैसे जी डी पी में तृतीय क्षेत्र का अंश, इसका राइट आंसर सी होगा, बढ़ता है। ठीक है, नेक्स्ट है विनिमय पत्र क्या है। देखिए फ्रेंड्स, विनिमय पत्र एक दस्तावेज है जो वस्तुओं को प्राप्त करने के एवज में बकाया मूल्य के बारे में जानकारी देता है। तो इसका राइट आंसर देख लीजिए कौन हो जाएगा। मैं फिर से बोल देता हूँ कि विनिमय पत्र क्या है। तो विनिमय पत्र एक प्रकार का दस्तावेज है जो वस्तुओं को प्राप्त करने के एवज में बकाया मूल्य के बारे में जानकारी देता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इकतालीस, भारत में नियोजित अर्थव्यवस्था आधारित है। तो अभी मैंने आपको बताया कि भारत में जो अर्थव्यवस्था है वह मिक्स्ड अर्थव्यवस्था है, यानी कि मिश्रित अर्थव्यवस्था है। तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, मिश्रित अर्थव्यवस्था। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर बयालीस, निम्नलिखित में से कौन सा भारत निर्माण योजना के अवयव हैं। तो भारत निर्माण योजना के जो अवयव हैं इनमें से कौन है। ठीक है, तो ग्रामीण स्वच्छता तो है ही, ठीक है, ग्रामीण संयोजकता ये भी है, ग्रामीण आवास भी है। तो जो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी, एक दो चार। नेक्स्ट है मानव विकास सूचकांक के अंतर्गत आते हैं साक्षरता दर, जन्म के समय आयु संबंधित, आयु संभावित तथा। तो मानव विकास सूचकांक के अंतर्गत जो आते हैं साक्षरता दर, जन्म के समय आयु संभावित तथा वास्तविक क्रय शक्ति पर प्रति व्यक्ति सकल देशी उत्पादन, ये भी आता है। तो इसका राइट आंसर बी होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौवालीस, निम्नलिखित में से कौन सा मानवीय विकास सूचकांक का तत्व नहीं है। तो मानवीय विकास सूचकांक का जो तत्व नहीं है वह है शिशु मृत्यु दर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, हरित सूचकांक ग्रीन इंडेक्स किसके द्वारा विकसित किया गया है। तो ग्रीन इंडेक्स है जो विकसित किया गया है वह किया गया है विश्व बैंक का पर्यावरणीय सामाजिक सुस्थिरता विकास प्रभाव के द्वारा, यानी World Bank environmentally and socially sustainable development division के द्वारा। इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, हरित सूचकांक है विकसित किया जाता है इसी के द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स। अब हम देखेंगे जनरल साइंस के क्वेश्चंस, एग्रीकल्चर के क्वेश्चन और I T के क्वेश्चन। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन है डॉक्टरों द्वारा मरीज के उदर के अंदर परीक्षण एंडोस्कोपी द्वारा किया जाता है, जो निम्न में से किस सिद्धांत पर कार्य करता है। देखिए एंडोस्कोपी है जो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन पे काम करता है, यानी प्रकाश का सकल आंतरिक परावर्तन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? जेम्स वाट वाष्प इंजन सही है, एजी बेल टेलीफोन ये भी सही है, जे एल बेयर्ड टेलीविजन ये भी सही है, जे पार्किंसन पेंसिलिन नहीं है, एडवर्ड जेनर एडवर्ड जेनर हैं जो पेंसिलिन की खोज किए थे, तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, यह गलत है। नेक्स्ट है question number forty eight, question number forty eight है निम्नलिखित कथनों में से कौन से सही है। ठीक है, इसमें से आपको सही कथन बताने हैं। मानव शरीर में फीमर सबसे लंबी अस्थि है, सही बात है। हैजा रोग जीवाणु के द्वारा होता है, ये भी सही है। एथलीट फुट विषाणु के द्वारा होता है, गलत। तो इसमें सही कौन कौन हो गए, वह हो गए एक और दो, इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उनचास, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व पौधे के विकास के लिए आवश्यक नहीं है? तो पोटेशियम है, मैग्नीशियम है, कैल्शियम है, सोडियम नहीं है, तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट है गर्म रुधिर वाले जंतु यानी वार्म ब्लडेड एनिमल होते हैं जो अपने शरीर के तापक्रम को कांस्टेंट रखते हैं, हमेशा एक तरह का बनाए रखते हैं। ठीक है, उनका बॉडी का टेम्परेचर इन्वायरमेंट पे डिपेंड नहीं करता है, बल्कि वह हमेशा मेंटेन रहता है सैंतीस डिग्री सेल्सियस, ठीक है, अंठानवे point six degree Fahrenheit. Next लौंग क्या है? ठीक है, लौंग यानी कॉल्व। तो फ्रेंड्स कॉल्व क्या है? तो बंद कलियां हैं, इसका राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा बंद कलियां। ठीक है, हम बात करें अब लौंग की, तो लौंग का बनस जो साइंटिफिक नेम है, वनस्पतिक नाम है, वह है सीजियम एरोमेटिकम, सीजियम एरोमेटिकम। ठीक है, आप इसे ध्यान रखिएगा। फसल चक्र विधि का क्या लाभ नहीं है? जो फसल चक्र विधि है उसमें क्या इसका लाभ नहीं है? तो अधिक फसल उत्पादन सही है, वर्ष भर नियमित आमदनी सही है, भूमि कटाव रोकना ये भी सही है, प्रति व्यक्ति उत्पादन से निम्न आय गलत, यही गलत है, बाकी तीनों सही है। ठीक है, हाल ही में विकसित टर्मिनेटर तकनीक का उपयोग हुआ है, जो टर्मिनेटर तकनीक है उसका उपयोग कपास में हुआ है, बीटी कॉटन सीड अब आने लगा है। ठीक है, नेक्स्ट है गेहूं में करनाल बट होता है, तो गेहूं में करनाल बट है जो फफूंदी के कारण, फंगस के कारण होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा फफूंदी फंगस। ठीक है, हम बात करें गेहूं में एक होता है सेहू रोग। ठीक है, सेहू रोग, जो कि निमेटोड के कारण होते हैं, निमेटोड निमेटोड के कारण होता है, ठीक है, निमेटोड। सेहू रोग, जिसे ईयर कार्डियल रोग भी कहा जाता है, ईयर कार्डियल रोग। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पचपन, अधिकतम आनुवंशिक शुद्धता जेनेटिक प्योरिटी होती है। तो अधिकतम जो जेन जेनेटिक्स प्योरिटी होती है वह प्रजनक बीज में होती है। तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, प्रजनक बीज। नेक्स्ट है कृषि मंत्रालय में DARE department of agriculture research education कब स्थापित किया गया किया गया? तो कृषि मंत्रालय में department of agriculture research education है जिसकी स्थापना दिसंबर उन्नीस सौ तिहत्तर में की गई थी, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, दिसंबर उन्नीस सौ तिहत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन है याहू, गूगल एवं एम एस एन है। तो याहू, गूगल और एम एस एन क्या है? तो यह क्या है? इंटरनेट साइट्स हैं। तो इसका राइट आंसर ये हो जाएगा इंटरनेट साइट। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अंठावन, निम्नलिखित में से कौन सी सूचना प्रौद्योगिकी शब्दावली नहीं है? साइबर स्पेस है, अपलोड है, मोडेम है, लेकिन प्रकाश भंडारण नहीं है। तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, प्रकाश भंडारण नहीं है जो सूचना प्रौद्योगिकी शब्दावली नहीं है। नेक्स्ट, विश्व का सबसे तेज कंप्यूटर है। तो विश्व का सबसे जो तेज कंप्यूटर है वह जापान का फुगाकू है, फुगाकू, जापान का फुगाकू। नेक्स्ट है, इसको पंद्रह को आपको डेसिमल में बदलना है, ठीक है, पंद्रह को, या जो डेसिमल इसे बाइनरी में बदलना है, तो इसका बाइनरी हो जाएगा, वो हो जाएगा ए एक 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 एक, ठीक है। नेक्स्ट है झारखंड स्पेशल प्रश्न, जो कि कुल दस प्रश्न होते हैं। किस स्थान पर प्रागैतिहासिक काल में दुर्लभ चित्र एवं प्राकृतिक गुफाएं प्राप्त हुई है? तो प्रागैतिहासिक काल में दुर्लभ चित्र एवं प्राकृतिक गुफाएं जो प्राप्त हुई हैं वह भवनाथपुर से हुई है, भवनाथपुर से, ठीक है। नेक्स्ट है किसके समय में इचाक रामगढ़ की राजधानी बना? तो इचाक रामगढ़ की राजधानी बना वह बना था तेज सिंह के समय। तो इसका राइट आंसर सी होगा, तेज सिंह। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तिरसठ, मुख्यमंत्री दाल भात योजना के तहत प्रति प्लेट कितने रुपए की दर से भोजन मुहैया कराया जाता है? तो पाँच रुपये प्लेट की दर से प्रति प्लेट है जो भोजन मुहैया कराया जाता है। नेक्स्ट है ब्रिटिश द्वारा तिलका मांझी को किस वर्ष फांसी दी गई थी? तो तिलका मांझी जी को जो फांसी दिया गया था वह सत्रह सौ पचासी में दिया गया था। हम बात करें तिलका मांझी की जन्म की, तो तिलका मांझी का जन्म सत्रह सौ पचास में तिलकपुर गांव में हुआ था। तिलकपुर गांव में। हम बात करें यह किस जनजाति से थे, तो यह संथाल जनजाति से थे। ठीक है, और इनके पैतृक आवास की बात करें तो राजमहल क्षेत्र है जो इनका पैतृक आवास था, और इनका जन्म जो हुआ था वह हुआ था तिलकपुर गांव में, और ये संथाल जाति से थे। ठीक है, नेक्स्ट है, किस त्यौहार में नौ दिन उपवास के बाद दसवें दिन उपासक जलते कोयले पर नंगे पांव चलते हैं? तो वह है मंडा। इसका राइट आंसर होगा मंडा। देखिए मंडा त्यौहार में नौ दिन उपवास के बाद दसवें दिन उपासक जलते कोयले पर नंगे पांव चलते हैं। मंडा त्यौहार अक्षय तृतीया वैशाख मास में प्रारंभ होता है। इस त्यौहार में घर का एक सदस्य जो व्रती होता है उसे भगता कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छियासठ, पालकोट आश्रयणी किस जिले में स्थित है? देखिए पालकोट आश्रयणी का बहुत बड़ा सिग्निफिकेंस है, यह गुमला जिला में स्थित है और पालकोट गुमला जिले से छब्बीस किलोमीटर दूर स्थित है। और पालकोट का प्राचीन नाम पंपापुर है और इसका धार्मिक इम्पोर्टेंस के साथ साथ पर्यटक इम्पोर्टेंस भी है, टूरिज्म इम्पोर्टेंस भी है। नेक्स्ट है, बौद्धकालीन भद्रकाली मंदिर कहाँ है? तो बौद्धकालीन भद्र मंदिर है जो चतरा जिले के इटखोरी ब्लॉक में स्थित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चतरा जिले के इटखोरी ब्लॉक में। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अड़सठ, जनसंख्या की दृष्टि से कौन सी जनजाति सर्वाधिक है? तो जनसंख्या की दृष्टि से हम बात करें तो सर्वाधिक जनजाति जो झारखंड में है वह है संथाल। ठीक है, तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा संथाल। ये मुख्य रूप से झारखंड के संथाल प्रमंडल में निवास करते हैं। चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उनहत्तर, कंपनी सरकार के विरुद्ध सर्वप्रथम किस वर्ष भूमिज विद्रोह हुआ था? तो कंपनी सरकार के विरुद्ध सर्वप्रथम जो भूमिज विद्रोह हुआ था वह सत्रह सौ उनहत्तर में हुआ था। ठीक है, और इस समय विद्रोह का नेता श्याम गंजम थे। श्याम गंजम याद रखिएगा, श्याम गंजम। नेक्स्ट है, अनुसूचित जाति जनसंख्या की दृष्टि से झारखंड का स्थान क्या है? तो एस सी का जो जनसंख्या के आधार पे झारखंड का जो स्थान है वह है चौदहवा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी चौदहवा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इकहत्तर। अब देखिए यहाँ पे बहुविधि प्रकृति के प्रश्न मिसलेनियस क्वेश्चंस हैं जो कि पंद्रह प्रश्न हो गए। चलिए तो देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय संगठन के संदर्भ में निम्नलिखित नियुक्तियां में से कौन असुमेलित है? महानिदेशक W T O Robert Azevedo.
सही है। प्रबंधक I am F Christine Lagarde, ये भी सही है। प्रशासक U N D P Helen Clark, ये भी सही है। तो इसमें गलत कौन हो गया फ्रेंड्स? ये वाला हो गया। महासचिव दक्षेश मार्केट चान, ये नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बहत्तर, विश्व व्यापार संगठन का एक सौ एक सौ तिरसठवां देश किसे नियुक्त किया गया है? तो डब्ल्यू टी ओ का जो एक सौ तिरसठवां देश है वह है अफगानिस्तान। इसका राइट आंसर डी होगा, अफगानिस्तान। अब देखिए हम बात करें थोड़े से एक्स्ट्रा फैक्ट, जैसे डब्ल्यू टी ओ की स्थापना कब हुई थी? तो डब्ल्यू टी ओ को पहले गैट के नाम से जाना जाता था। इसकी स्थापना एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को हुआ था। ठीक है, हम बात करें डब्ल्यू टी ओ के मुख्यालय की तो यह जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के प्रथम अध्यक्ष निम्न में से कौन है? तो राष्ट्रीय राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के जो अध्यक्ष हैं वह है रंगनाथ मिश्रा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा रंगनाथ मिश्रा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौहत्तर, निम्नलिखित आर्द्र क्षेत्रों में से किन्हें रामसर का दर्जा प्राप्त है? तो रामसर का दर्जा चिल्का झील को बिल्कुल है, लोकटक को भी है, केवलादेव को भी है और बुलर झील को, यानी कि सभी हो जाएंगे। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सी जैव विविधता संरक्षण के लिए महत्वपूर्ण रणनीति है? तो अकॉर्डिंग टू ऑप्शन जो जैव विविधता के लिए महत्वपूर्ण रणनीति है वह है जैव मंडल रिजर्व। देखिए जैव विविधता शब्द मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि जैव विविधता शब्द है जो दिया गया था एडवर्ड विल्सन के द्वारा, तो इसे आप ध्यान रखिएगा, एडवर्ड विल्सन के द्वारा। नेक्स्ट है, गरीबी उन्मूलन, रोजगार सृजन, अवसंरचना विकास से जुड़ी योजनाओं में मनरेगा जैसी महत्वाकांक्षा योजना कब शुरू हुई? देखिए मनरेगा जैसी जो महत्वाकांक्षा योजना है जिसका मूल उद्देश्य था गरीबी उन्मूलन करना, रोजगार सृजन करना और अवसंरचना का विकास करना, ठीक है, ग्रामीण क्षेत्रों में। तो यह महत्वाकांक्षी योजना है जो शुरू की गई थी दो फरवरी दो हज़ार छह से। तो इसका राइट आंसर होगा दो फरवरी दो हज़ार छह। चलिए हम लोग नेक्स्ट देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर है वह है सतहत्तर, प्रत्यक्ष लाभ अंतरण स्कीम जो एक जनवरी दो हज़ार तेरह से लागू हुआ था उसका उद्देश्य है। तो D B T direct beneficiary transfer, प्रत्यक्ष लाभ अंतरण का स्कीम है जो एक जनवरी दो हज़ार तेरह से लागू हुआ है, उसका मूल उद्देश्य है कि योजनाओं का लाभ सीधे बैंक खाते में भेजना। तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, राजीव गांधी वन्य जीव संरक्षण पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो शैक्षणिक तथा शोध संस्थाओं को मिलता ही है। ठीक है, वन एवं वन्य जीव अधिकारियों को उनको भी मिलता है, वन्य जीव संरक्षकों को भी मिलता है, तो इसका राइट आंसर डी होगा। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य को पूर्ण जैविक कृषि राज्य घोषित किया गया है? तो वह है सिक्किम। ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इक्यासी, भारत में बाघ परियोजना के तहत भारत में तैंतालीस अभ्यारण्य घोषित किए गए हैं। बाघ परियोजना का आरंभ किस वर्ष हुआ है? तो उन्नीस सौ तिहत्तर में हुआ है। हम बात करें टाइगर स्टेट किसे कहा जाता है? तो टाइगर स्टेट कहा जाता है एम पी को। सबसे ज़्यादा टाइगर एम पी में ही है, मध्य प्रदेश में है। ठीक है। नेक्स्ट है scoop hop volley sudden death bully किस खेल से जुड़े हैं? तो scoop hop volley sudden death bully ये सब खेल हैं के शब्द हैं, यह है जो हॉकी खेल से संबंधित है। नेक्स्ट है वर्ल्ड वाइड फॉर नेचर की स्थापना उन्नीस सौ इकसठ में स्विट्जरलैंड में की गई थी, इसका उद्देश्य क्या है? तो वर्ल्ड वाइड फॉर नेचर की स्थापना है जो स्विट्जरलैंड में की गई थी उन्नीस सौ इकसठ में, उसका मूल उद्देश्य था पर्यावरण की रक्षा। तो इसका राइट आंसर बी होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तिरासी, केंद्रीय औषधि शोध संस्थान कहाँ स्थित है? तो केंद्रीय औषधि शोध संस्थान है जो लखनऊ में स्थित है, तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, लखनऊ। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौरासी, अभी तक कुल कितने व्यक्ति को भारत रत्न से सम्मानित किया जा चुका है? तो भारत में अभी कुल अड़तालीस पर्सन्स को भारत रत्न मिल चुका है। हम बात करें भारत रत्न की शुरुआत की, तो भारत रत्न का जो शुरुआत हुआ था वह उन्नीस सौ चौवन से इसकी शुरुआत की गई थी। नेक्स्ट है, कौन से भारतीय को नोबेल पुरस्कार से सम्मानित नहीं किया गया? तो वे भारतीय थे जिन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित नहीं किया गया है, वह है सलमान रश्दी। ठीक है, बाकी सभी लोगों को जैसे कैलाश सत्यार्थी को भी नोबेल पुरस्कार दो हज़ार चौदह में मिला था, वह ठीक है शांति के क्षेत्र में मिला था। वेंकट रमन को भी मिला हुआ है, सुब्रमण्यम चंद्रशेखर को भी मिला हुआ है, लेकिन सलमान रुश्दी को नहीं मिला हुआ है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे कुल पंद्रह प्रश्न करंट अफेयर के प्रश्न होंगे, तो उसे भी हम लोग कर लेते हैं। ठीक है, हाल ही में बी सी सी आई ने किस भारतीय खिलाड़ी को अपने सालाना अनुबंध से बाहर किया है? तो जो ईयरली कॉन्ट्रैक्ट है उसे बाहर किया है वह महेंद्र सिंह धोनी को किया है, तो इसका राइट आंसर डी होगा। इकहत्तरवें गणतंत्र दिवस के मौके पर मुख्य अतिथि के रूप में जेयर मेसियस बोल्सोनारो भारत दौरे पर आए। वे किस देश के राष्ट्रपति थे? तो वे ब्राजील के राष्ट्रपति थे बोल्सोनारो, जो कि इकहत्तरवें गणतंत्र दिवस के अवसर पर भारत आए थे। नेक्स्ट राजपथ पर राजपथ दिल्ली में गणतंत्र दिवस पर हुई परेड में पहली बार कौन से हेलीकॉप्टर को शामिल किया गया? तो हेलीकॉप्टर था चिनुक एवं अपाचे। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नवासी, घड़ियाल से संबंधित कथन पर विचार करें। घड़ियाल तेज बहाव वाली नदियां में पाई जाती है, बिल्कुल सही। भारत में घड़ियाल सोनगंगा, रामगंगा चंबल नदी और महानदी में पाई जाती है, ये भी सही है। उड़ीसा को घड़ियाल राज्य का दर्जा दिया गया है, गलत। तो इसमें आंसर कौन सा हो जाएगा? एक और दो, यानी बी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन्टी, जूनियर पुरुष हॉकी विश्व कप दो हज़ार इक्कीस का मेजबानी कौन करेगा? तो यहाँ पे मैं बता दूं आपको कि जूनियर पुरुष हॉकी विश्व कप की जो मेजबानी करेगा वह करेगा भारत, ठीक है, दो हज़ार ग्यारह में, सॉरी दो हज़ार इक्कीस में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इक्यानवे, मिस यूनिवर्स दो हज़ार उन्नीस का खिताब निम्नलिखित में से किसने जीता? तो मिस यूनिवर्स दो हज़ार उन्नीस का खिताब है जो दक्षिण अफ्रीका के जोजी बिनी टुंजी के ने जीता। तो इसका राइट आंसर भी हो जाएगा जोजी बिनी टुंजी, जो दक्षिण अफ्रीका के हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में भारत सरकार की ओर से शुरू किए गए भारतीय पोषण एंथेम के रचनाकार कौन है? तो भारतीय पोषण एंथेम के रचनाकार हैं प्रसून जोशी। तो इसका राइट आंसर डी होगा। निम्नलिखित में से किस राज्य में पुरुष हॉकी विश्व कप दो हज़ार तेईस का आयोजन प्रस्तावित है? तो वह राज्य है उड़ीसा, जहाँ पे पुरुष हॉकी विश्व कप दो हज़ार तेईस का आयोजन प्रस्तावित है। चलिए नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस फुटबॉलर ने रिकॉर्ड छठी बार प्रतिष्ठित मेगन रैपिनो बैल्डी और समारोह में सर्वश्रेष्ठ पुरुष खिलाड़ी का अवार्ड जीता? तो वह फुटबॉलर है लियोन मेसी, जिसने छठी बार प्रतिष्ठित मेगन रैपिनो बैल्डियोर समारोह में सर्वश्रेष्ठ पुरुष खिलाड़ी का अवार्ड जीता। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पंचानवे, देश के सर्वोच्च साहित्य सम्मान ज्ञानपीठ पुरस्कार के लिए चयनित कवि अक्कियम किस भाषा के ख्यातिलब्ध रचनाकार हैं? तो यह मलयालम भाषा के रचनाकार हैं, ठीक है, कवि अक्कियम। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छियानवे, निम्नलिखित में से किसे भारतीय नौसेना की पहली महिला पायलट बनने का श्रेय हाल ही में प्राप्त हुआ? तो भारतीय नौसेना के पहली महिला पायलट बनने का जो श्रेय हुआ वह शिवांगी स्वरूप को हुआ। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी। उन्नीस सौ छियासी बैच की भारतीय सिविल लेखा सेवा अधिकारी कौन है जिन्हें देश का चौबीसवां महालेखा नियंत्रक नियुक्त किया गया है? तो सोमा राय बर्मन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, सोमा राय बर्मन। नेक्स्ट है, भारत के लिए पहला मिस्टर यूनिवर्स दो हज़ार उन्नीस का खिताब जीतने वाले चित्रेश नटसन किस राज्य के हैं? तो भारत के लिए पहला मिस्टर यूनिवर्स दो हज़ार उन्नीस जीतने वाला चित्रेश नटसन है वह केरल राज्य से है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट है, किस राज्य सरकार द्वारा हाल ही में गुटखा पान मसाला के उत्पादन और बिक्री का बिक्री पर, पर पूर्ण प्रतिबंध लगा दिया गया है? तो वह पश्चिम बंगाल सरकार है जिसने गुटखा पान मसाला के उत्पादन और बिक्री पर पूर्णतः प्रतिबंध लगा दिया है।
नेक्स्ट है, बांग्लादेश के किस क्रिकेटर पर अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आई सी सी द्वारा दो साल के लिए बैन आरोपित किया गया है? तो आई सी सी के के द्वारा दो साल के लिए बैन साकिब अल हसन पर लगाया गया है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने आपको कुल सौ प्रश्न आपको करा दिए, ठीक है। तो अब आपको देखने हैं कि आपके कितने मार्क्स आए, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, और कौन से सेक्शंस आपका कमज़ोर है उसे आप बताइएगा, वहाँ पे मेंशन कीजिएगा, उस सेक्शंस पे स्पेशल वीडियो बना दिए जाएंगे जिससे आपका एग्जाम का प्रिपरेशन समुचित रूप से हो सके। तो चलिए, thanks for watching this video. और at end of this video मैं फिर से बता दूं, जो स्टूडेंट्स इसका पी डी एफ प्राप्त करना चाहते हैं तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहां से आप जाकर के इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए, thanks for watching this video. जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।